नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWSONE11 और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। देखें तो आईपीएल, आईपीएल सीजन 12 काफ़ी खुमार पे है और सबके ऊपर इस आईपीएल का खुमार चढ़ा हुआ है। मैच दिन प्रतिदिन आगे बढ़ते जा रहे हैं और जिस तरीके से देखा जा रहा है लोगों में खुमारी बढ़ती जा रही है। कल की मैच और आज, आज की मैच के बारे में हम बात करेंगे। शुरुआत सबसे पहले कल के मैच के बारे में करते हैं। कल चेन्नई में Chennai Super King versus Kolkata Knight Rider के बीच मैच हुआ। मैच काफ़ी रोमांचक रहा, हालांकि इसमें नाइट राइडर को 7 विकेट से हार मिली। आइए इसके बारे में हम बात करते हैं अपने सहयोगी के साथ। तो कल का मैच कैसा रहा, आप एक बार बताएं।
जी, जिस तरह से चेन्नई सुपर किंग ने पहले ही टॉस जीतकर कोलकाता नाइट राइडर को प्रस्ताव रखा बैटिंग के लिए, लेकिन शुरू में ही उनकी कुछ चार पांच विकेटें गिर गई। पहले ही पावर प्ले में छः ओवर के पावर प्ले में पहले ही तीन चार विकेट गिर गई। इस कारण से कोलकाता नाइट राइडर ने ज़्यादा रन नहीं बना पाया।
ये उनका पांचवा मैच था और जीत के साथ साथ वो जीतते हुए ये 5 मैच के साथ आगे बढ़ी। आइए इस बारे में हम और भी बात करते हैं, हमारे सहयोगी हैं, इनसे बात करते हैं। आप बताइए कल का मैच कैसा रहा?
कल का मैच बहुत अच्छा रहा और जैसा कि धोनी के कैप्टनशिपिंग में हमेशा ही चेन्नई सुपर किंग्स की जीत ही होती है, क्योंकि धोनी बहुत एक्सपीरियंस कैप्टन है, इंडिया के भी वो बहुत अच्छे कैप्टन में से एक हो चु-, रह चुके हैं। सो धोनी के एक्सपीरियंस यहाँ पे बहुत अच्छ-, काम किया गया। हरभजन सिंह की भी बहुत अच्छी खासी बॉलिंग हुई, स्पिनर्स ने बहुत अच्छा खासा दबाव बनाया, जिस, जिसकी वजह से कोलकाता नाइट राइडर्स के बैट्समैन खुल के खेल नहीं पाए। और जहाँ तक कि आंद्रे रसल के बारे में बहुत कहा जा रहा था कि ये बहुत बड़े, अ, बहुत बड़े डेंजर बैट्समैन है, जिस पर चेन्नई के बॉलर ने बहुत अच्छा लगाम कसा और चे-, अ, कलकत्ता को ह-, ह-, ज़्यादा रन बनाने के लिए मौका नहीं दिया। जिस
कल, कल एक चीज़ देखा गया था, मैं अब आपको बता दूं, कल धोनी जीत के बाद वापस पवेलियन जा रहे थे, तब तक कलकत्ता नाइट राइडर के जो माल, मालिक हैं और मालकिन वो ऊपर से दिखे, तो धोनी ने उनको हाई किया। यानी कि मतलब ये जो मैच है हमारा, जो हम देख रहे हैं आईपीएल, इसमें इंडिया और बाकी और विदेश के जो खिलाड़ी हैं वो साथ मिलके खेलते हैं। तो ये हमें देखता है, देखने को मिलता है कि ये एक मैच जो है ये हमारे संबंध को, हमारे बीच के रिश्ते को और खिलाड़ियों के बीच में प्रतिद्वंद की भावना तो होती है, लेकिन जैसे ही खेल खत्म होता है उसके बाद इस तरह का उनके मन में कोई भी मनमुटाव नहीं होता है, ताकि वो दिख सके। फील्ड में तो दिखता है, वो अच्छी बात है। आ-, आप एक बात बताइए कि आपने बोला कि धोनी अच्छे, मतलब अच्छे कप्तान साबित हुए हैं, तो क्या कलकत्ता नाइट राइडर में ऐसी कुछ कमी दिखी आपको जो हारने का उनका कारण बना हो?
जी, ऐसा तो है। वैसे दिनेश कार्तिक भी बहुत अच्छे म, कैप्टन रह चुके हैं, जिनकी वजह से कलकत्ता नाइट राइडर्स को बहुत, अ, कामयाबी हासिल हुई है। बट लेकिन यहाँ पे कहा जा सकता है कि चेन्नई की एक्सपीरियंस काम यहाँ बहुत ज़्यादा किया गया, क्योंकि चेन्नई के तीन स्पिनर जो थे वो बहुत अच्छे खासे स्पिनर थे, जिन्होंने इस पिच को बहुत अच्छे से समझा और चेन्नई में यहाँ खेल चुके थे हरभजन सिंह, रविंद्र जडेजा, ये लोग हैं जो पहले भी यहाँ पर खेल चुके हैं, जिसकी वजह से चेन्नई के बॉलर को मदद मिला और खासकर सबसे ज़्यादा दबाव बनाया दीपक चाहर ने, जिनकी अच्छी खासी स्विंग की वजह से कलकत्ता नाइट राइडर्स के बैट्समैन पावर प्ले में अच्छे रन बना नहीं पाए और विकेट विकेट खोते गए। चार विकेट उन्होंने छः ओवर में ही खो दिए, जिसकी वजह से उन पर पूरा दबाव आ गया और आंद्रे रसल भी कुछ नहीं कर पाए।
अच्छा, आपसे एक बात पूछना चाहेंगे, आंद्रे रसेल ने कल अर्धशतक खेला था, तो मैच को तो जैसे पहले उन्होंने टॉस, हालांकि कलकत्ता, कलकत्ता नाइट राइडर हार चुकी थी, लेकिन उसके बाद आंद्रे रसेल ने अच्छी अच्छी पारी खेली थी, लेकिन उसके बाद आपको क्या लगा कि टीम में कहीं कमजोरी थी, बॉलर में नाइट राइडर में कमजोरी थी, या फिर कौन सा ऐसा मतलब कमजोर आपने देखा कि नाइट राइडर को सात विकेट से हार का सामना करना पड़ा?
जी, ऐसा बोला जा सकता है। नहीं, कलकत्ता के बैटिंग भी बहुत अच्छी खासी है, बहुत पिंच हिटर्स में भी है, नीतीश राणा अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, रॉबिन उथप्पा भी बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, लेकिन यहाँ पे उन्होंने थोड़ा गैर जिम्मेदाराना शॉट खेल के अपना विकेट गंवाया, जिसके अगर वो विकेट बचा कर रखते हैं और एक छोटी सी भी छोटी पार्टनरशिप को 20 रन का 30 रन का पार्टनरशिप वो लेके चलते हैं तो एक अच्छे स्कोर को पहुंच सकते थे कलकत्ता नाइट।
अच्छा, आपसे मैं पूछूं कि चेन्नई जीत गई है, आपको ऐसा कौन सा वो मौका दिखा या फिर कौन सा ऐसा शॉट दिखा, कौन सा ऐसा खेल था जो चेन्नई सुपर किंग को नाइट राइडर से ज़्यादा मजबूत समझ गई और मतलब भारी पड़ गया नाइट राइडर पे?
यहाँ पे तो सबसे ज़्यादा बोला जा सकता है कि धोनी की कैप्टनशिपिंग कलकत्ता नाइट राइडर्स पर ज़्यादा भारी पड़ गया, क्योंकि क्योंकि चेन्नई की जो बॉलर बॉलिंग अटैक है वो आईपीएल के जितने भी अभी तक सीजन्स चले हैं उसमें सबसे कामयाब हासिल किए हुए हैं, जिसकी वजह से धोनी एक अच्छे कैप्टन और चेन्नई सुपर किंग्स एक अच्छी टीम साबित हुई है। हर सीजन्स में वो फाइनल में पहुंचती है। वो हालांकि वो एक दो आईपीएल वो फाइनल में हार भी चुके हैं, लेकिन उनके कैप्टनशिपिंग पर कभी कोई सवालिया चिन्ह नहीं उठाया गया है।
आ, आप बार बार मतलब धोनी के बारे में बात कर रहे हैं कि धोनी की अच्छी कैप्टनसी, कल के मैच में ऐसा आपको क्या दिखा धोनी में जो आप उनके कैप्टनसी को सबसे ज़्यादा बोल रहे हैं? क्योंकि नाइट राइडर ने भी खराब नहीं खेला था, बहुत अच्छा खेला था, लेकिन धोनी धोनी बार बार कर रहे हैं, तो मैं धोनी के बारे में पूछना चाहूँगा कि उनका कल का कौन सा ऐसा अच्छा डिसीजन आपको लगा कि वो नाइट राइडर को नाइट राइडर के ऊपर वो भारी पड़ गई?
जी, यहाँ पे सबसे बड़ा कोलकाता के लिए बोना साबित हुआ इस चीज़ के लिए, क्योंकि चेन्नई के जो कैप्टन महेंद्र सिंह धोनी हैं उन्होंने पावर प्ले में स्पिनर्स पर स्पिनर्स को अटैक लगाया और स्पिनर्स पर कोलकाता नाइट राइडर्स के बैट्समैन एक गैर गैर जिम्मेदाराना शॉट खेलकर अपना विकेट गंवाते रहे, जिसकी वजह से वो एक अच्छे स्कोर पर नहीं पहुंच पाए। और आंद्रे रसेल पर भी स्पिनर्स ने बहुत अच्छा शिकंजा हासिल किया, जिसकी वजह से आंद्रे रसेल भी पहले की तरह मैच, पहले जैसे भी मैच में उन्होंने अच्छे अच्छे शॉट खेल के रन बनाए हैं, इस मैच में वो अच्छी तरह से खुलकर नहीं खेल पाए।
आप बताइए कि चेन्नई सुपर किंग की तरफ से सबसे अच्छा खेल किसने खेला था कल?
जी, यहाँ पर सबसे अच्छा तो दीपक चाहर ने, क्योंकि उन्होंने शुरुआत अच्छा दिलाई, जिसकी वजह से कलकत्ता नाइट राइडर्स एक अच्छे स्कोर पर नहीं पहुंच पाए। और वैसे तो चेन्नई के स्पिनर्स ने भी बहुत अच्छे खासी कसी हुई गेंदबाजी की, जिसकी वजह से यहाँ तक बोला जा सकता है कि चेन्नई की बॉलिंग अटैक पे कलकत्ता नाइट राइडर्स के बैट्समैन बौना साबित।
अच्छा, डुप्लेसी के खेल के बारे में आप बताइए कि कल उन्होंने अच्छा मतलब शुरुआत दिया था, तो उनके खेल में, उनके खेल के बारे में बताइए कि उन्होंने कैसे खेला और क्या कुछ खास था उनके लिए।
जी, फाफ डुप्लेसिस जो एक साउथ अफ्रीका के बैट्समैन हैं, वो ओपनर बैट्समैन भी रह चुके हैं और अभी वो कैप्टन भी रह चुके हैं, तो उनके पास भी एक अच्छा एक्सपीरियंस था। उन्होंने हालांकि चेन्नई के भी तीन विकेट जल्दी से जल्दी गिर गए थे, जिसकी वजह से उन पर भी एक दबाव आ गया था और जो ड्यू की वजह से बॉल ग्रिप करने में भी थोड़ा नाइट राइडर्स के बॉलर्स को थोड़ा परेशानी हो रही थी, लेकिन वो फाफ डुप्लेसिस ने भी अच्छी बैटिंग की और एक अच्छे छोटे-छोटे पार्टनरशिप को लेकर उन्होंने चेन्नई को जीत दिलाया।
एक चीज़ मैं और देख रहा हूँ, कल दोनों मतलब दोनों बीच में जो खेल हुए थे तो कमजोरी मुझे दिख रही है, क्योंकि नाइट राइडर को मात्र चार एक्स्ट्रा मिले हैं मैंने देखा है, और चेन्नई सुपर किंग को आठ एक्स्ट्रा मिले हैं। तो ये आठ एक्स्ट्रा का जो कारण, क्योंकि कहा जाता है कि जैसे कैच छोड़ा मैच छोड़ा, या फिर बॉल को आपने जो सही से नहीं खेला, नो बॉल वाइड बॉल, ये मतलब ये सारी की बहुत सारी कमियां जो होती हैं वो दिख जाती हैं। तो कैच छोड़ा मैच छोड़ा के सवाल पे ही हम आते हैं कि नाइट राइडर को मात्र चार एक्स्ट्राज मिले हैं, लेकिन वही सुपर किंग को आठ एक्स्ट्रा मिले हैं। तो आपको कहाँ ऐसा लगा कि नाइट राइडर का जो मतलब खेल था, या फिर उनके फील्डिंग में, या फिर बॉलिंग में, या फिर बैटिंग में कुछ ऐसी कमजोरी आपको दिखी?
हालांकि उन पर भी दबाव बहुत अच्छा खासा था, क्योंकि 109 रन चेस करना इस पिच पर बहुत आसानी से हो सकते थे, क्योंकि सेकेंड हाफ में बॉल ड्यू ड्यू की वजह से ग्रिप करने में स्पिनर्स को प्रॉब्लम हो रहा था, जिसकी वजह से कोलकाता नाइट राइडर्स के बॉलर एक अच्छे लाइन लेंथ पर गेंदबाजी नहीं कर पाए। और हालांकि उन्होंने पावर प्ले में अच्छी गेंदबाजी की, जिसकी वजह से चेन्नई के बैट्समैन खुलकर नहीं खेल पाए। लेकिन कुछ एक्स्ट्राज गए हैं, लेकिन वो बॉल ग्रिप नहीं होने की वजह से वो एक्स्ट्राज गए हैं। लेकिन अच्छी खासी गेंदबाजी की है कोलकाता नाइट राइडर्स के गेंदबाजों ने भी।
ये देख रहा हूँ मैं कि कल के जो मैच में नो बॉल दो हैं, ठीक है, वाइड बहुत ज़्यादा हैं लेकिन नो बॉल दो हैं। तो वाइड और नो के बीच में बात करें तो ऐसे कौन से ऐसे बॉलर आपको लग रहे थे जो ज़्यादा प्रेशर में हो, क्योंकि प्रेशर नो बॉल का मेन कारण होता है कि अगर आप बैट्समैन को ज़्यादा परेशान करना चाहते हो तो उनको नो बॉल दे या फिर इधर उधर बॉल दे। तो छः बॉल कल आपको वाइड गई हैं और दो बॉल नो गई हैं, तो कौन से ऐसे बॉलर आपको ज़्यादा परेशान लग रहे थे नाइट राइडर की तरफ से, जिन्होंने मतलब चेन्नई सुपर किंग पे भारी पड़ना चाहती थी, हालांकि उन्हें मजबूरी का सामना करना पड़ा और हार गई, तो अब कौन से ऐसे बॉलर आपको ज़्यादा प्रेशर में लग रहे थे?
वैसे तो प्रेशर तो हर हर गेंदबाजों पर था, लेकिन ज़्यादातर उनके जो फास्ट गेंदबाज थे उन पर कुछ ज़्यादा प्रेशर था, जो वो अपनी लाइन लेंथ को अपने पास मतलब अच्छे ढंग से वो लाइन लेंथ को नहीं साबित कर ढंग से गेंदबाजी कर पाए, जिसकी वजह से उनका पैर थोड़ा आगे चला गया। और यहाँ पे प्रेशर तो हर गेंदबाज के पास था, इसलिए कहा जा सकता है कि एक छोटे से स्कोर को डिफेंड करना कोलकाता नाइट राइडर्स के गेंदबाजों पर भारी पड़ गया।
अच्छा, मैं सुनील नरेन के बारे में बताइए। सुनील नरेन तो शुरुआत मतलब जब से देखिए हम लोग आईपीएल देख रहे हैं तो सुनील नरेन काफ़ी अच्छा मतलब बॉलर के रूप में साबित भी होते हैं। कल भी उन्होंने दो विकेट लिया है तो, और अच्छा मतलब स्पेल भी उनका अच्छा ही रहा है, लगभग साढ़े तीन ओवर उन्होंने किया है। लेकिन सुनील नरेन के बारे में पूछते हैं कि ये इन्होंने कैसा खेला?
सुनील नारायण ने तो बॉलिंग बहुत अच्छी की, वो बहुत अच्छे एक्सपीरियंस गेंदबाज है, वेस्ट इंडीज़ के बहुत अच्छे गेंदबाज रह चुके हैं और उन्होंने कोलकाता नाइट राइडर्स को भी बहुत अच्छी कामयाबी दिलाई है। उनकी गेंदबाजी की वजह से कोलकाता नाइट राइडर्स ने दो बार आईपीएल अपने नाम किया है और कल की कल के, के मैच में भी सुनील नारायण ने बहुत अच्छी गेंदबाजी की। सो सुनील नारायण ने अच्छी गेंदबाजी की, बट लेकिन उनकी बल्लेबाजी पर के सवालिया चिन्ह उठाया जाता है, क्योंकि वो स्पिनर पर ही अटैक करते हैं, फास्टर गेंदबाजों पर वो नहीं खेल पाते हैं। उन पर बाउंसर का बहुत अच्छा खासा दबाव पड़ जाता है, जिनकी वजह से वो अच्छी तरह से पिकअप नहीं नहीं कर पाते हैं और अपना विकेट गंवा देते हैं।
अच्छा, पीयूष चावला के बारे में बताइए। पीयूष चावला ने कल एक विकेट लिया है, हालांकि तीन विकेट ही ये लोग ले पाए, नाइट राइडर कल तीन विकेट ही ले पाई। तो दो विकेट आपको मैं बता दूं कि दो विकेट, एक विकेट पीयूष चावला ने लिया और दो विकेट सुनील नरेन ने लिया है। तो पीयूष चावला का खेल कैसा रहा आपका?
पीयूष चावला भी बहुत अच्छे भारतीय गेंदबाज रह चुके हैं और उन्होंने अच्छी खासी गेंदबाजी की है, लेकिन एक छोटे से स्कोर को डिफेंड कर पाना कोलकाता नाइट राइडर्स के गेंदबाजों पर भारी पड़ गया। और यहाँ पर सुनील नारायण ने जिस तरह से गेंदबाजी की, उन्होंने दबाव भी बनाया चेन्नई के बल्लेबाजों पर, लेकिन पीयूष चावला की गेंदबाजी भी अच्छी रही।
अब आज के बारे में बात करते हैं थोड़ा सा कि आज का जो मैच है, आज का मैच है Punjab versus Thank you, आपने बताया।
Mumbai Indians.
तो आज का मैच है पंजाब वर्सेस मुंबई इंडियन के बीच में, तो आज आपको क्या लगता है, क्या मतलब क्या उम्मीद कर सकते हैं दोनों टीमों से? और थोड़ा सा मैं पूछूंगा, मैं कह तो नहीं सकते हम लोग क्योंकि मैच असंभावनाओं का खेल है हमेशा बोलते हैं, तो आज के मैच में आप किसको ज़्यादा भारी मानते हो किसको कम?
हालांकि दोनों ही टीम बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे रही है और अपने आखिरी लीग मैचेस में उन्होंने अच्छा साबित किया। और पंजाब की जो बैटिंग परफॉर्मेंस है, केएल राहुल और मयंक अग्रवाल जो अच्छे बल्लेबाज है और अच्छी एक पार्टनरशिप बिल्ड करते हैं, जिसकी वजह से पंजाब के गेंद पंजाब की बल्लेबाजी एक मजबूत स्थिति में पहुंची हुई है। लेकिन मुंबई की जो गेंदबाजी है वो बहुत ही मजबूत है, जिसमें लसित मलिंगा की वापसी से मुंबई की गेंदबाजी और भी ज़्यादा मजबूत हो गई है। इसलिए कहा जा सकता है कि बहुत रोमांचक मैच होने की उम्मीद है और मुंबई के गेंदबाजी पर पंजाब की बल्लेबाजी क्या कर सकती है ये तो हम अब आ, आगे वाले मैच में
तो, तो चलिए हम आ, आ, होने वाले मैच में आज देखते हैं कि क्या कुछ होता है मुंबई और मुंबई इंडियंस वर्सेस पंजाब के बीच में, क्योंकि इस बार हमने जहां तक देखा, अगर जैसे कि बोली जब लग रही थी तो प्रियंका चोपड़ा को मैंने देखा, सॉरी प्रीति जिंटा को मैंने देखा, उन्होंने कोई ऐसी कमी नहीं छोड़ी थी ताकि हमारी टीम कम हो सके। और इस तरह से देखें तो पंजाब का जो टीम है वो बैटिंग के मामले में बहुत मजबूत है, लेकिन मुंबई को भी हम कम नहीं आंक सकते क्योंकि मुंबई की बॉलिंग बहुत ही अच्छी है, बहुत ही लाजवाब है। अब ये तो क्या होगा कुछ ये तो सामने आज पता चलेगा, लेकिन इस तरह की सारी खबर के लिए आप हमें NEWSONE11 पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं और हमारे सारी ऐसे जानकारी आप हमसे इकट्ठा कर सकते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।
NEWSONE11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।